नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, Fox News 787.5 मिलियन भरने वाला है। कारण है उसने voting machine के खिलाफ कुछ दुष्प्रचार किया था। तो voting machine बनाने वाली कंपनी ने कहा कि इनके खिलाफ अब तो हम एक डिफेमेशन सूट फाइल करेंगे। और इससे पहले ये मामला कोर्ट में जाता, कोर्ट में जाने के बस कुछ चंद मोमेंट्स पहले Fox News ने कहा इसको आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर लेते हैं, 787.5 मिलियन पर बात फाइनल करते हैं। तो दोनों पार्टीज मान चुके हैं और अब Fox News को 787.5 मिलियन का चूना लगने वाला है। दोस्तों, पर यहां पर सवाल उठता है, इंडिया में भी आए दिन ईवीएम मशीन्स पर आपको आवाज उठते हुए दिखेंगे। रादर एक रूल बन गया है, यदि कोई पार्टी रिजल्ट आने के पहले से evm machine के बारे में बोलने लगे तो समझ जाइए वो पार्टी हारने वाली है। और इस प्रकार का दुष्प्रचार आम बात है। तो क्या इंडिया में भी ईवीएम दुष्प्रचार का इलाज कोर्ट है? इंडिया में क्या प्रोविजंस हैं, उन पर भी हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं Fox News के खिलाफ न्यूयॉर्क टाइम्स, टाइम, इन सब में बहुत आर्टिकल्स कैरी हो रहे हैं। ये सब कह रहे हैं कि तो अभी शुरुआत है, अभी देखिए और भी डिफेमेशन सूट्स पेंडिंग है, देखिए क्या होगा। दोस्तों, आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, Fox News अगर आप देखें तो जो लेफ्ट और राइट का जो बैलेंस है उसमें Fox News राइट में आता है। वहीं न्यूयॉर्क टाइम्स और टाइम अगर आप देखें तो ये लेफ्ट वाले मीडिया हैं। इंडिया में दोस्तों अगर आप देखें जो लेफ्ट वाली न्यूज चैनल्स हैं, न्यूज एजेंसीज हैं, वो भी कुछ इसी प्रकार की बातें हमेशा इंडिया के ईवीएम के बारे में कहती हैं। और यदि इंडिया के ईवीएम के बारे में भी इलेक्शन कमीशन ने कुछ ऐसा ही फैसला लिया और डिफेमेशन सूट होता है तो, और अगर इस प्रकार का मामला दर्ज होता है और उनको इस प्रकार का हर्जाना भरना पड़ता है, तो यही पत्रिकाएं न्यूयॉर्क टाइम्स, टाइम जैसी पत्रिकाओं में आपको देखने मिलेगा भारत में डेमोक्रेसी खतरे में है। तो बड़ी अजीब चीज है पॉलिटिक्स, तो ये आपको यहां पर देखने मिल रहा है। तो आइए आज की क्लास में इस पूरे न्यूज पर चर्चा करते हैं, इंडियन परिप्रेक्ष्य में भी इसको हम देखने वाले हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े, आपके लिए एक उपहार है, Samudra Manthan free mock test by Pathfinder है दोस्तों, 23 अप्रैल को है। मेक श्योर जल्दी से जाके रजिस्टर कर दें। एक्चुअल यूपीएससी पैटर्न पे, एक्चुअल यूपीएससी टाइमिंग्स में हम ये मॉक टेस्ट लेकर के आ रहे हैं। पार्टिसिपेंट्स को रैंक 1 2 3 लाने वालों को आपकी पढ़ाई के लिए सैमसंग टैबलेट भी दिया जा रहा है। इसके सिवा अमेजन गिफ्ट वाउचर्स भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं। लकी ड्रॉ विनर्स जो कि टॉप 50 रैंकर्स होंगे, तो मेक श्योर इसका फायदा उठाएं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और साथ साथ पहले लिंक्ड कमेंट में भी, पिंड कमेंट में भी मिल जाएगा, जाके रजिस्टर कर लें, एनरोल कर लें। इसके सिवा 1 जून से हम शुरू करने वाले हैं pathfinder batch, जिसके अंतर्गत 900 से अधिक घंटे होंगे लाइव क्लास के। केवल बस अर्ली बर्ड ऑफर है, पहले 1500 एस्पिरेंट को ही हम दे रहे हैं, केवल 7,999 रुपए में आपको 900 प्लस लाइव आवर्स मिलेंगे। और दोस्तों यहाँ पे एंड टू एंड कवरेज है, प्रीलिम्स की भी, मेंस की भी, Interview की भी। इसके सिवा डायरेक्ट हैंड होल्डिंग है दोस्तों, जो मैं हमेशा कहता था। तो जो विद्यार्थी प्रीलिम्स क्लियर कर रहे हैं, अगर आप मेंस पहुंचेंगे तो आप डायरेक्ट हमारे मेंटरशिप के अंदर आएंगे। दोस्तों यहाँ पे लो कॉस्ट है लेकिन हाईएस्ट क्वालिटी है। पूरी pathfinder की टीम होगी, रोमन सर भी खुद होने वाले हैं। इसके सिवा 40 टेस्ट है प्रीलिम्स के, टेन टेस्ट हैं मेंस के। तो आप डायरेक्टली हमसे पढ़ने वाले हैं, बेस्ट जो आपको पढ़ने की मटेरियल मिलेगी और बेस्ट गाइडेंस मिलेगा बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे। इसको अब अपने हाथ से बिल्कुल भी जाने ना दें। साथ साथ मैं अहमदाबाद में आपसे मिलने आ रहा हूं 27 अप्रैल सुबह 11 बजे एलडी इंजीनियरिंग कॉलेज के सामने Unacademy स्टोर में मुझसे मिलने जरूर आइएगा। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले न्यूज़ के बारे में देखते हैं। इससे पहले हम चर्चा करें न्यूज़ के बारे में, आपको यूएस में वोटिंग कैसे होती है इसके बारे में बता देता हूं। दोस्तों, यूएस में अलग अलग प्रकार से वोटिंग होती है, निर्भर करता है जो सिटीजन्स हैं उनका क्या लोकेशन है, किस राज्य में है। कुछ जगहों पे इन पर्सन वोटिंग होती है जिसमें बैलेट्स को हाथ से भरा जाता है, तो कहीं पे बैलेट्स को एक सिक्योर्ड बॉक्स में डाला जाता है, फिर उसको इलेक्शन ऑफिस ले, ले जाया जाता है और वहां पे इलेक्ट्रॉनिक तरीके से वोट काउंटिंग होती है, तो कहीं फिजिकल काउंटिंग होती है। पर यहाँ जो मुद्दा बना हुआ है वो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग। तो दोस्तों, इसमें क्या होता है, इस प्रकार का कंप्यूटर लगाया जाता है जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो इस प्रकार का कंप्यूटर होता है जिसमें आप कुछ इसको समझें तो कुछ एटीएम मशीन जैसा एक कार्ड होता है, कार्ड इंसर्ट करते हैं जिससे आपके बारे में आपकी आइडेंटिटी पता चलती है और उसको सीक्रेटली रखा जाता है कि हाँ वैलिड वोट जा रहा है। और उसके बाद आप जैसे एटीएम में बटन दबाते हैं वैसे ही जिसको वोट देना है उसको आप वोट दे सकते हैं और ये बैलेट प्रिंट किया जाता है, वोटर एक बार उसको रिव्यू करता है जैसे हमारे यहाँ वीवीपैट में होता है, और इसके बाद इसको फाइनली एक्यूरेसी के बाद टेबुलेटर में डाल दिया जाता है और इलेक्ट्रॉनिक वोट काउंटिंग हो जाती है। अब दोस्तों, यूएस में Dominion Voting Systems नाम की एक कंपनी है जो इस प्रकार के मशीन्स को बनाती है। तो Fox News के पेरेंट फॉक्स कॉर्पोरेशन को 787.5 मिलियन देना है Dominion Voting सिस्टम को। कारण है कि Fox News ने कुछ ऐसे न्यूज चलाए थे जिसके मुताबिक इस प्रकार का दुष्प्रचार किया जा रहा था कि डोमिनियन की जो voting machine है उसमें वोट यदि ट्रंप को दिया जाए तो भी वो बाइडेन को चला जाता है, जैसा हमारे यहाँ भी कहा जाता है कई बार हमारे ईवीएम्स के बारे में। तो फॉक्स के जो होस्ट्स थे, जो गेस्ट्स थे, उन्होंने इस फॉल्स क्लेम को एम्पलीफाई किया कि वोटिंग टेक्नोलॉजी ऐसी है ना Dominion Voting सिस्टम की, जिसके द्वारा जो बाइडेन के के सपोर्ट में इलेक्शंस को रिग कर दिया गया और डोनाल्ड ट्रंप को नुकसान झेलना पड़ा। तो इसके बदले में Dominion Voting सिस्टम ने 1.6 बिलियन के चार्जेस डिमांड किए थे फॉक्स कॉर्पोरेशन से, और यह था कि भाई डिफेमेशन सूट फाइल कर रहे हैं 1.6 बिलियन का। और लीगल ऑब्जर्वर्स ने भी देखा इसको और इसके बाद लग रहा था कि कहीं ना कहीं Fox News फंसने वाली है। तो इससे पहले ये मामला कोर्ट में जाता, कोर्ट में जाने के ठीक पहले Fox News ने बस इस मामले में कहीं ना कहीं पेच अटक गई थी, लेकिन कोर्ट में बा, बात शुरू होती, चर्चा होती, उसके ठीक पहले उसके ठीक पहले Fox News और Dominion Voting सिस्टम में आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट हो गया, जिसके अंतर्गत 787.5 मिलियन Fox News पे करेगी Dominion Voting सिस्टम को। लीगल ऑब्जर्वर्स का कहना है ये largest known media defamation settlement है पूरे के पूरे यूएस में। तो इस डील के अंतर्गत Fox News को कोई ऑन एयर अपोलॉजी डालने की जरूरत नहीं है, लेकिन Fox News अग्री किया है 787.5 मिलियन डॉलर वो पे करेगा। और फॉक्स को आपको बताना चाहूंगा और एक इसी प्रकार की voting machine बनाने वाली कंपनी है स्मार्टमेटिक यूएसए।
उनके खिलाफ भी एक 2.7 बिलियन डॉलर का लॉ सूट पेंडिंग है, तो शायद उसमें भी कुछ ऐसा ही देखने मिलेगा। आपको तस्वीर में मैं दिखा देता हूं, यहाँ पे ये स्मार्टमेटिक की voting machine है जो आप इस वक्त देख रहे हैं, जिसमें आप वोट देते हुए देख रहे हैं किसी व्यक्ति को। तो अब इंडिया की बात करते हैं दोस्तों। इंडिया में पहली बार ईवीएम का इस्तेमाल हुआ था परूर, केरला के कॉन्स्टिट्यूएंसी में 1982 में। असेंबली इलेक्शंस में इसका इस्तेमाल किया गया था और ईवीएम को चूज किया गया था बैलेट पेपर्स को रिमूव करने के लिए, रिप्लेस करने के लिए। दोस्तों बैलेट पेपर्स के साथ अपनी समस्याएं रही हैं, काफी बार मैनिपुलेशन हुआ है, बूथ कैप्चर हुआ है, टाइम कंज्यूमिंग भी है, आप सभी को मालूम है। आपको अगर नहीं मालूम तो आप अपने माता पिता से पूछ सकते हैं कि इस प्रकार से बूथ कैप्चरिंग हुआ करती थी और कितना टाइम लगता था रिजल्ट आने में, और उसमें उतनी ज्यादा वल्नरेबिलिटी होती है इस बीच काउंटिंग से रिलेटेड में। तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की बात अगर हम करें तो 1982 में जब ये पहला ट्रायल रन हुआ था परूर में, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने बैन करवा दिया था इलेक्ट्रॉनिक voting machine का इस्तेमाल ड्यूरिंग द इलेक्शंस। पहला एक्सपेरिमेंट हो गया था। फिर 1989 में इलेक्शन कमीशन ने ईवीएम के साथ ईवीएम बनाने के लिए बेल यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और ईसीआईएल यानी electronics corporation of India limited के साथ कोलैबोरेशन किया, कहा कि अब से आप इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स बनाइए। और उसके बाद से 1992 में पार्लियामेंट ने आरपीए यानी representation of the people act and conduct of election rules दोनों को अमेंड किया, जिसके द्वारा ईवीएम का इस्तेमाल लीगलाइज हो गया। और तब से 1998 से अगर आप देखें तो ईवीएम्स लोकसभा और स्टेट असेंबली इलेक्शंस में इस्तेमाल होते रहे हैं। और तब से एक एलिगेशन evm tampering पर हमेशा से लगता रहा है और election commission time and again कहती है वाइल्ड एंड बेसलेस है। दोस्तों भारत में तो इस प्रकार से शायद ही कोई पॉलिटिकल पार्टी बची होगी जिसने ईवीएम रिगिंग के एलिगेशंस नहीं लगाए होंगे। मैं नाम नहीं लूंगा लेकिन तस्वीरें लगाई हैं, उन्हीं के ट्वीट्स की हैं, आप देख सकते हैं। दोस्तों यहां तक कि कुछ अब जर्नलिस्ट तो यहां तक कहने लगे हैं कि यदि कोई पॉलिटिशियन कहने लगे evm tampering, evm tampering, तो ये साइन होता है डेस्परेशन का, मतलब कि वो पार्टी हारने वाली है। तो और ये देखने भी मिलता है रिजल्ट आने के पहले से यदि कोई evm tampering, evm tampering करे यानी वो हारने वाले हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं भारत में क्या इस प्रकार का चीज, इस प्रकार की चीज हो सकती है विद रिस्पेक्ट टू डिफेमेशन। बिल्कुल है, भारत में भी ऐसे प्रोविजंस हैं, आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे एक आपको फोटो भी लगा के दिखा रहा हूं जिसमें ईसीआई ने कहा है कि वो स्टर्न एक्शन लेगी, वो व्यक्ति जो Fake News फैला रहे हैं उनके खिलाफ एफआईआर भी फैलाया था जिसमें evm tampering की बात हो रही है, और ये एफआईआर फाइल किया गया था अंडर आईपीसी सेक्शन 500 जो कि डिफेमेशन की बात करता है। इसके सिवा दोस्तों इलेक्शन कमीशन ने भी कुछ पावर्स डिमांड किए थे। उन्होंने कहा था कि हमें कंटेम्प्ट के पावर दें, जैसे कोर्ट के फैसले को अगर कोई उसकी निंदा करे तो उस पर कंटेम्प्ट लग सकता है, तो कुछ उस प्रकार का contempt power election commission of India के पास भी होना चाहिए। तो ये डिमांड तो किया गया था, लेकिन फिर इस डिमांड को रिजेक्ट कर दिया गया। लॉ मिनिस्ट्री को इलेक्शन कमीशन ने लिखा भी था कि हमें Amendments to the contempts of court act के अंतर्गत पावर दिया जाए। और दोस्तों ये बहुत हद तक देना सही भी नहीं होगा, क्योंकि इस प्रकार के पावर सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान, ईरान, लिबेरिया, वेनेजुएला जैसे देशों में है, जो कि डेफिनेटली डेमोक्रेसी तो कहीं से भी नहीं है। फ्रेजाइल डेमोक्रेसी भी कहना गलत होगा, डेमोक्रेसी ही नहीं है। तो उन देशों में ही ऐसे पावर्स होते हैं। तो अगर इलेक्शन कमीशन से कुछ गलती हुई है तो लोगों को आवाज उठाने की आजादी होनी चाहिए। हाँ, वो जो आवाज है उठाया जा रहा है वो सही तरीके से उठाया जाए, विद प्रॉपर प्रूफ हो, अदरवाइज डिफेमेशन काफी है, जो आईपीसी सेक्शन 500 में आता है। इसके सिवा ये जो पूरा मुद्दा उठता है कहीं ना कहीं ईवीएम के खिलाफ, इसके पीछे कारण क्या है? कारण है मिसट्रस्ट है, इलेक्शन कमीशन में मिसट्रस्ट है। और उसके पीछे कारण था कि आज तक इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर्स आते थे वो सेंटर्स के प्रेरोगेटिव थे, सेंटर जिसको चाहे उसको अपॉइंट कर सकती थी। लेकिन रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्डिक्ट भी दिया है जिसके अंतर्गत फाइव जज बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट का ये वर्डिक्ट है, जिन्होंने यूनानिमसली रूल किया कि prime minister, leader of opposition in Lok Sabha और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया मिलके चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स और इलेक्शन कमिश्नर्स को पिक करेंगे। तो इससे कहीं ना कहीं वो ट्रस्ट वाली बात भी आ जाएगी। तो इस प्रकार के उम्मीद है इस प्रकार के जो ईवीएम रिगिंग के एलिगेशंस हैं शायद कम देखने मिले, लेकिन अगर ये एलिगेशंस के पीछे कारण है खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, तो फिर उसका कुछ नहीं कर सकते हैं। दोस्तों आपको उम्मीद करता हूं आज की क्लास पसंद आई होगी, तो लाइक जरूर कीजिएगा। बाकी आप समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट में जरूर जुड़ें। UPSC CSE GS, UPSC CSE CSAT दोनों हम कवर कर रहे हैं, प्रॉपर यूपीएससी पैटर्न पे हम कवर कर रहे हैं। 9:30 से 2:30 पीएम, 9:30 से 2:30 टू 4:30 सीसैट तक क्लास च-, अ, टेस्ट चलेगा। तो प्रॉपर टाइमिंग्स फॉलो किया जा रहा है आपके बायोलॉजिकल क्लॉक को भी, सर्काडियन रिदम को भी अलाइन करने के लिए। तो इसको जरूर अटेंड करें। आप इस बार प्रीलिम्स दे रहे हैं, अगली बार भी दे रहे हैं, तो इससे पहले आपको यूपीएससी टेस्ट करें। एक्चुअल यहाँ पे टेस्ट हो रहा है आपका, बहुत बढ़िया सवाल है, बिल्कुल यूपीएससी पैटर्न पे बनाए जा रहे हैं। इसके सिवा एक्साइटिंग प्राइजेस भी हैं, वो तो सोने पे सुहागा है। तो रैंक 1 2 3 को GS में जो ला रहे हैं उनको सैमसंग टैबलेट मिलेगा, और जो कंबाइंड GS प्लस सीसैट में टॉप 50 रैंकर्स होंगे उनको लकी ड्रॉ विनर्स को, टॉप 50 रैंकर्स को अमेजन गिफ्ट वाउचर्स भी है। इसके सिवा Pathfinder batch हम ला रहे हैं, 1 जून से स्टार्ट हो रहा है। 900 प्लस आवर्स हैं लाइव क्लास की, यूपीएससी एक्सपर्ट्स के द्वारा गाइड किया गया है। लो कॉस्ट बैच है लेकिन हाईएस्ट क्वालिटी है। Pathfinder की टीम है, रोमन सर खुद हैं पढ़ाने के लिए, आप लोगों के साथ जुड़ने वाले हैं। अर्ली बर्ड ऑफर है दोस्तों, 7,999 में पहले 1500 एस्पिरेंट्स को ही ये कीमत मिलने वाली है। तो जल्दी से जाएं, नीचे आपको कमेंट में पहला पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगा और उसके थ्रू इससे जुड़ जाएं, जल्दी से एनरोल कर लें, सब्सक्राइब कर लें। बहुत कम रेट पे हमने रखा है ताकि ये अफोर्डेबल रहे, हर व्यक्ति, हर बच्चा पढ़े और UPSC civil service exam clear कर सके। पैसा कोई बार ना हो आपके सफलता में, तो हमने ये इंश्योर किया है। एंड टू एंड कवरेज है दोस्तों, प्रीलिम्स भी है, मेंस भी है, Interview भी है। मेंस में हम गाइडेड प्रोग्राम लेकर के आएंगे। अगर आप प्रीलिम्स क्लियर कर रहे हैं और मेंस दे रहे हैं तो आपके लिए डायरेक्ट मेंटरशिप होगी, हैंड होल्डिंग होगी, Interview में गाइडेंस होगा, वैसे ही और कंप्लीट गाइडेंस आपको मिलेगा। इसके सिवा टेस्ट सीरीज भी हम दे रहे हैं, यानी बस और बस आपको यही Subscription लेना है, इसके बाद आपको और कुछ नहीं चाहिए UPSC सिविल सर्विस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने में।